नमः संस्कृताय। मित्रों, परीक्षा का काल नज़दीक है, ऐसे में घबराहट होना भी स्वाभाविक है। बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि सर बड़ा घबराहट हो रहा है, बड़ा तनाव महसूस कर रहे हैं। तो हम आपको बता दें कि बहुत नेचुरल है, यह बहुत स्वाभाविक है और परीक्षा के समय हर आदमी घबराहट में रहता ही है। यदि आप सचमुच तैयारी के प्रति सीरियस हैं, गंभीरता से पढ़ाई कर रहे हैं, तो घबराहट होना ये अति नेचुरल चीज है, इसलिए इससे घबराने की कोई जरूरत नहीं है। बस ये घबराहट परीक्षा के काल में इतना ना बढ़ जाए कि हम जानते हुए सवालों को हल ना कर पाएं। इसलिए मैं आपसे ये कह दूं कि जैसे बहुत बार आपको लगता होगा कि हम इतना सारा पढ़े हैं लेकिन कुछ समझ में नहीं आ रहा, वो वक्त आने पर सब समझ में आ जाएगा। जब आप पेपर देखेंगे तो आपको सही उत्तर समझ में आ जाएगा। इसलिए परीक्षा काल में जब आप परीक्षा देने, आप ये जाने कि सालों से पढ़ रहे हैं, आप 6-6 महीने से पढ़ रहे हैं, लगभग 1 साल से, 2 साल से, 3 साल से भी कुछ लोग पढ़ रहे हैं। ऐसे में भी 3-3 सालों की तैयारी करने वालों को, जो 2 साल से अच्छी तैयारी किए हैं, जो 1 साल से भी अच्छी तैयारी कर रहे हैं, ऐसे लोगों को भी घबराहट होती है। इवन कोई जो 10 साल से पढ़ाने वाला अध्यापक हो, यदि वो भी परीक्षा देने जाए तो उसको भी घबराहट होती है। घबराहट होना स्वाभाविक है, लेकिन ये घबराहट कभी कभी इतनी बढ़ जाती है कि परीक्षा काल में 4-5 प्रश्नों को गलत कर देती है। आदमी का हाथ कांपने लगता है, उसको भीतर से उसकी हार्ट बीट बढ़ने लगती है। इसके लिए ये सब विचारों के स्तर पर होता है, सोच के स्तर का है सब चीज। ये सब माने वैचारिक स्तर पर हम इतना सोच लेते हैं कि यार ये गलत हो जाएगा तो क्या होगा। बहुत नॉर्मल, बहुत रिलैक्स रहने के लिए आपको नौकरी का जो प्रेशर है, नहीं होगा तो क्या होगा, ये वाले प्रेशर को अपने मन में बता बता के, समझा समझा के, मन को कह कह के हटाना पड़ेगा कि अर्थात हम इतनी अच्छी तैयारी किए हैं, मेरा अच्छा होगा ही, हम इतना बढ़िया से पढ़े हैं तो मेरा अच्छा होगा ही। ये तो मैं घबराहट के संदर्भ में कह रहा था। और यदि थोड़ी बहुत घबराहट होती है कभी कभी तो ये स्वाभाविक है, उसको स्वाभाविक प्रक्रिया समझ करके भूल जाना चाहिए, मेरा ऐसा कहना है। दूसरी बड़ी बात जो मैं आज आपको बता दूं, वो एक छोटी सी बात और है कि भाई साहब, बहुत बार ऐसा होता है कि हम पढ़ रहे होते हैं उत्तर रामचरितम और लगता है कि मेरा शाकुंतल छूट गया, तो हम घबराहट में शाकुंतल में चले जाते हैं मन से और हम उत्तर रामचरितम ठीक से नहीं पढ़ पाते। कभी हम शुकनासोपदेश पढ़ रहे होते हैं तो लगता है कि अरे शिवराज विजय छूट रहा है, हमारा शब्दरूप छूट रहा है, हमारा धातुरूप छूट रहा है। तो बताना सिर्फ एक लाइन में इतना है कि जब जिस चीज को पढ़ो, जिस समय जिस चीज को पढ़ो, तो समझो यही भर सिलेबस में है और कुछ भी नहीं है। समझने समझने की बात है, आप समझने लगोगे, सोचने लगोगे तो ऐसा लगने लगेगा। मेरा मतलब सिर्फ इतना है, जिस समय आप शब्दरूप पढ़ें तो आप सोचें केवल शब्दरूप हमारे पाठ्यक्रम में है, शब्दरूप भर हमारे पाठ्यक्रम में और कुछ भी नहीं है, हम यही पढ़ेंगे अच्छे से। तो 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, जितनी देर तक आप शब्दरूप पढ़ें तो केवल शब्दरूप ही पढ़ें। जब धातुरूप पढ़ें तो केवल धातुरूप ही पढ़ें, जब शाकुंतल पढ़ें तो केवल शाकुंतल पढ़ें, उत्तर रामचरित पढ़ें तो उत्तर रामचरित ही पढ़ें, भले पूरा दिन पढ़ते रहें।
अरे भाई, हम कहते हैं जितनी देर तक आप ये पढ़ें, हर चीज को जो टॉपिक आप उठा रहे हैं, 7 आपके साहित्य में ग्रंथ हैं, सातों ग्रंथों में से किसी एक ग्रंथ को पढ़ रहे हैं, आप ले लें कि 12 बजे बैठे 2 बजे तक हम यही पढ़ेंगे। कहीं मन को मत भटकाइए। शब्दरूप छूट रहा है छूटने दो, संख्या छूट रही छूट जाने दो। आपको लग रहा है कि उत्तर रामचरित पढ़ रहे हैं, आपको लगता है शाकुंतल छूट रहा है, भूल रहा है, भूल जाने दो। इतना मन को समझाओ, अपने मन को आप ही कंट्रोल में कर सकते हैं। कोई बोले कि भाई यार मेरा मन घबरा रहा है क्या करें, आप ही उसके सारथी हो। ये तो कठोपनिषद भी कहता है कि भाई मन लगाम है, इस लगाम को खींच के रखो और आप अपने इस शरीर रूपी रथ के संचालक आप ही हो, आप सारथी हैं उसको आप जैसा कहेंगे वैसा मन चलेगा, वैसी आपकी बुद्धि चलेगी, वैसी आपकी आत्मा चलेगी, वैसा आपका शरीर चलेगा। शरीर, मन, बुद्धि, आत्मा को नियंत्रण भी आप ही के हाथ में है। और ये सारा नियंत्रण वैचारिक स्तर पर होता है, बुद्धि के स्तर पर होता है, सोच के स्तर पर होता है। तो हम अपने सभी साथियों से यह बात कह के विदा लूंगा कि दो बातें मैंने कही कि घबराहट हो रही है तो समझो कि आपकी तैयारी अच्छी है। जो आदमी की तैयारी नहीं है, पढ़ाई नहीं है, वो एक को नहीं घबरा रहा है, उसको कोई टेंशन नहीं, होगा तो होगा, नहीं होगा तो नहीं होगा। अब भाई उसको पता ही है कि हम पढ़े नहीं तो क्यों घबराएगा। आप जितनी अच्छी तैयारी करते जाएंगे, जितने ज्यादा पढ़ते जाएंगे, घबराहट थोड़ी मोड़ी बढ़ती जाएगी। और परीक्षा काल आते आते पेपर तक में, जिस दिन पेपर आपको मिल जाएगा, घबराहट धीरे धीरे पेपर को देख करके चली जाएगी, अपने आप परीक्षा काल में आपका कॉन्फिडेंस बढ़ने लगेगा। तो मैं आपसे यही निवेदन करके आज इस वीडियो को समाप्त करता हूं कि घबराहट है इससे मत घबराइए। घबराहट बहुत हो रही, इससे आप घबरा रहे हैं और घबरा रहे हैं। घबराहट समझिए कि जैसे गर्मी में पसीना आता है, ठंडी में ठंडी लगती है, बरसात में आप भींगते हैं, ये स्वाभाविक प्रक्रिया है। वैसे परीक्षा के काल का थोड़ा सा प्रसर स्वाभाविक प्रक्रिया है, थोड़ी सी घबराहट होगी ही, सबको होती है। कोई ये कहे कि मुझको नहीं होती मतलब झूठ बोल रहा है, ये तो फर्जी आदमी है, बिल्कुल सबको घबराहट होती है। दूसरी बड़ी बात कि जब जिस टॉपिक को पढ़ रहे हैं, शब्दरूप पढ़ रहे हैं, तो भैया 1 घंटा शब्दरूप पढ़ो अच्छे से, अब कुछ भी नहीं पाठ्यक्रम में, सिर्फ शब्दरूप पढ़ना है। फिर धातुरूप पढ़ रहे हैं तो सोचो सिर्फ धातुरूप पढ़ना है, शाकुंतल पढ़ रहे हैं तो सिर्फ शाकुंतल ही पढ़ना है, उत्तर रामचरित पढ़ रहे हैं तो केवल उत्तर रामचरित ही पढ़ना है, किरात पढ़ रहे हैं तो केवल किरात अर्जुनियम पढ़ना है। तो आज के लिए इतना ही। किरात मीमांसा और शाकुंतल मीमांसा आपके पास पहुंच गई होगी, उसको अवश्य पढ़ लीजिएगा। ये आपकी किरात मीमांसा है, नहीं हो गई तो यहाँ पर मिल रही है, हम आपको दे रहे हैं। हमारी ओर से यही आपके लिए आशीर्वाद है, हमारे लिए यही शुभकामना है। गंगा जी का आशीर्वाद, संस्कृत गंगा का भी आपके लिए आशीर्वाद, ये दोनों पुस्तकें ही हैं। तो और मेरे ख्याल से सबने अच्छी मेहनत की है। जो आदमी घबराए बिना जा करके अच्छा काला कर लेगा वही आगे बढ़ जाएगा। बाकी पढ़ाई तो सब लोगों ने की है। और भगवान से मनाइए, दुआ करिए कि एग्जाम हो जाए। एग्जाम नहीं होगा इस पे कोई टेंशन मत लीजिए। बहुत सारे लोग कहेंगे सर पेपर आउट हो जाएगा, या पेपर आउट होना ना होना तुम्हारे हाथ में नहीं, उसको सोच के क्यों टेंशन ले रहे हो।
जिले वाइज परीक्षाएं हो रही हैं। कुछ चीजें हमारे हाथ में नहीं है, आपके हाथ में नहीं है, उस पर कोई टेंशन मत करिए। जिले वाइज होगी तो जिले वाइज जा करके दे लेंगे, पेपर आउट हो जाएगा, जब आउट हो जाएगा तब देखा जाएगा। अभी तो आज नहीं आउट हो रहा है, अब पेपर आउट हो जाएगा, इस टेंशन में आप पढ़ाई बंद कर दो, ये तो कोई बुद्धिमानी नहीं है। जब पता नहीं शायद पेपर ना आउट हो, कौन कौन जानता है कि पेपर आउट होगा। ये तो आपकी कल्पना मात्र है, ये तो आपकी सोच मात्र है, ये विचार मात्र है। माना कि हम ये नहीं कहते, हम ये गारंटी नहीं लेते कि नहीं पेपर नहीं आउट होगा कि होगा। इन सब विषय पे ये सोचने का विषय नहीं है, ये हमारा टॉपिक नहीं है, ये हमारे कार्यक्षेत्र और विचार क्षेत्र का विषय नहीं है। पेपर आउट ना हो, ये सरकार का काम है, ये शासन का काम है, वो अपना काम करें, आप अपना काम करें। आपके अंदर में पढ़ाई करना है। तो मैं अपने सभी साथियों से और सथिनियों से, सखाओं से, सखियों से यही अनुरोध करता हूं कि भैया, दादा, काका, चाचा, दादा लोगन, केवल अपना पढ़ाई करना हमारा उद्देश्य है, तो पढ़ो भर, ज्यादा दिमाग मत चलाओ उटपटांग का। ये जो 20-21 दिन बचा है इसमें पेपर नहीं आउट होगा, पेपर समय पर होगा, हम अच्छी तैयारी करके जा रहे हैं और हमारा होगा। इन्हीं चीजों पर विचार करिए, ना होगा इस पर तो कभी सोचिए ही मत, पेपर आउट हो जाएगा इस पर कभी सोचिए ही मत, हमारा बहुत छूटा गया, घबराहट हो रही, इस पर विचार ही मत करिए, घबराने का समय ही नहीं रहेगा। तो आज के लिए इतना ही। हम उम्मीद करते हैं कि मेरे इस बताने का थोड़ा असर आपके ऊपर पड़ेगा और जो चीजें सोचने लायक नहीं है उनको कभी मत सोचिए, जो चीजें सोचने लायक हैं केवल उन्हीं पर सोच करिए, उसी पर विचार करिए, उसी पर चिंतन करिए। आज के लिए इतना ही। नमः संस्कृताय।